क्लासे चेंजिंग दा वे ओफ लर्निंग आज पढ़ेंगे सर्कुलर मोशन आज का टॉपिक क्या रहेगा कि सर्कुलर मोशन है कि यह टूडी में जैसे टूडी को दो पार्ट में डिवाइड किया था एक पार्ट था प्रक्षेप ठीक है यह पूरा है यूटूब पे बहु सर्कुलर मोशन सर्कुलर मोशन और प्रच्छेप से मिनमम एक कुष्चन आता ही है और यह मोशन का बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है किसका मोशन का तो बिना टाइम नेश्ट करते हुए हम पढ़ेंगे सर्कुलर मोशन एक अलग तरीके से सर्कुलर मोशन पढ़ेंगे और वह सारी ऐसी चीजह पड़ेंगे जो पिछले विडियो या आपने यूVideo पे या अपनी कलास में नहीं पड़ी होगी ठीक है तो बहुत सारी चीजह यहां clear करते हूं पड़ेंगे सारा लिंक अप करती पड़ेंगे कोई भी चीज अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी अगर आप वीडियो देखते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सरारी कुलर मोशन किसी एक बिंदू इसको क्या महंने पॉईंट ऐसे एक बिंदू के चार और क्या मुद्ध पॉइंट कोई वस्तु बराबर दूरी पर गति करती है कैसी दूरी पर शारी दूरीएं कैसी बराबर तब यह कैसी कहलाती है ब्रतिय गति ये अम इसको कहेंगे ब्रतिय गति ब्रतिय गति definition क्या है जब कोई वस्त इसको कोई object मान लेते हैं क्या मान लेंगे object ठीक है ये कोई object है ये circular कोई point है कोई बिंदू है इसको क्या मानेंगे कोई object किसी एक point के परता चारोर लगातार कैसे करती है लगातार कुछ बरावर दूरियों पर लगातार बरावर दूरियों पर गति करती है तो वे गति कैसी कहलाती है ब्रतिय गति ठीक है इनके अगर examples देख लें क्या देखें examples कभी-कभी questions में पूछ लिया जाता है क्या पूछ लेते हैं निम्न में कौन सा ब्रतिय गति का example नहीं है यह निम्न में कौन सा ब्रतिय गति का example है तो मुझे example clear होने चाहिए जैसे घड़ी के सुईयों की गति इसकी गति घड़ी के सुईयों की गति और एक ग्जाम्पल है मौत के कुवे में मोटर साइकल की गती जैसे प्रत्वी की सूर के परतह गती शिच्राइए जितनी उप2 ऋपघ्र क्या पड़े अपने वोपघ्र है उपघ्र आपके की प्रत्वी के परतह गति बहुत सारे cud shooting अगर कोई वह वश्क despite गति करता है तो यह कैसी कहलाएगी ब्रति अगति एकजाम्पल मुझे लखना है घड़ी के सुयों की गती कैसीर प्रत्वी के प्रत्वी की सूर के परता गति उपग्रों की प्रत्वी के परता गति ये सब कैसे एक्जम्पल दाते हैं ब्रत्थी गति ब्रत्थी गति को पढ़ने कितने बागों में दो बागों में कितने बागों में दो बागों में एक तो हम पढ़ेंगे एक समान गती एक किया पढ़ेंगे आसमान ब्रत्थ ए गती ये समान ब्रत्थ और एक असमान ब्रत्थ घती दो अब हमने केवल पड़ा और आसमान ब्रत्ति गती इसे कहेंगे यूनिफॉर्म कि सर्कुलर मोशन इसे कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म क्या कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन ठीक है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन सर्कुलर मोशन यानि ब्रत्ती गति ठीक है होगी क्या एक समान ब्रत्ती गति असमान ब्र यह से हम कई चीज़ा पढ़ेंगे एक होगा वेग एक होगी चाल फिर होगी गतिज उर्जा क्या होगी कि गतिज पूर्जा सबसे पहली जो मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट है यहां पर वेग और गतिज उर्जा कौन-कौन सी चीज़ा है वेग गति जूर्जा यह एक क्या है चाल तो हमें समझ के पढ़ना है वेक चाल और गति जूर्जा इन में चाल और गति जूर्जा कैसे रहते हैं आप परवर्तित कैसे रहते हैं नॉन चेंजेविल है ट्रथिक है यानि नहीं बदलते हैं क्या लिखेंगए नहीं बदलते हैं अर्थात कैसे होते हैं शाल-चाल और शूर्जा में मुझे दो बाते याद रखती हैं कौनवारी चाल और शूर्जा कैसे इन नोन चैन्जेबीलका मतलब यह बदलते नहीं है और इनकी गति कैसी होती है कॉंस्टेंट अच्व दिए हम पड़ क्या रहे हैं सबसे पहले क्या पढ़ेंगे एक समान ब्रति गति क्या पढ़ेंगे एक समान ब्रति गति सबसे पहले हम पढ़ेंगे एक समान ब्रतिय गति ठीक है पढ़ेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर किया पढ़ेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर बूसन इसको पढ़ते समय देखो यह कोई बस्तु यह राव रतिका के अंद्र यह राव कोई पार्टिकल ठीक है किसी टैम किसी समय इसका व कितना मन लिया व कितना है व ठीक है और बस्तु है कहां पर एपर ओ क्या है इसका के क्या और बस्तु कहां पहुंच जाती है विपर उसने यहां से यहां तक यह क्या पढ़ापन ने यहां से यह तक है यह तो दूसने दूरी ते कर लिए यह कितनी माली ऐल दूरी तो उसका गोड़ी क्या वहा ठीटा जब हम ब्रत्तीकति पढ़ेंगे तो हमेसा दो बातों को याद रखेंगे एक हम पढ़ेंगे रेखी एक क्या पढ़ेंगे कोड़ी ठीक है दो विस्थापन होगे एक रेखी विस्थापन होगा और एक कोड़ी विस्थापन होगा ठीक है यह रहा कोड़ी विस्थापन और यह क्या है रेखी विस्थापन यह रेखी दूरी एक रेख के बारे मी बात करते है छी इसके वेजन के ट करेंगे से होता गया है वे परवरती हैा ईटirk कीसा है परवरती essentials कि सदस्राश है कैसी राशी है संदिसराश्य में किया पड़ेंगे में बिद राशी Is जो ब्रत्ति गति में परवर्ति है और सदेस है कौन सांसर आएगा वीग इसके बाद क्या पढ़ेंगे चाल ठीक है चाल यहां पर गया होता है एक समान चाल क्या रहती है एक समान ठीक है तो ब्रत्ती गति में कौन सी गति में एक समान ब्रत्ती गति में चाल कैसी होती है एक समान क्यों होती है क्योंकि चाल एक अधिस रासी है कैसी रासी है अधिस और इसमें दिसा की कोई आवसकता नहीं है किसकी आवसकता नहीं है दिसा की और बेक यहाँ पर कैसा है परवर्वर्थी कैसा है परवर्थी और कैसी है सदेस जब कोई वस्तु ब्रत्तकार पज़ती सब्सक्राइब करती तब हमेशा वेक परवर्थी होगा क्यों आगर इस पोईंट पे दिसा निकालें जिसे हम यहां पर दिसा करता है यहांग फिर्टीए तो तो पर बरतित होगी तो बिदल जाती है जिस कारण वेक कैसा होता पर बरती होता है यह यहां पर त्वर्ण काम करता है क्या करता है तो चौर्ण कार करने के वावजूद भी वस्तु का वेग बदलता रहता है ठीक है वस्तु का वेग बदलता रहता है तथा चाल अचर रहती है इसको पूरा समझ लीजिए सबसे पहली चीज वेग परवर्ती है क्यों वेग परवर्ती होने का कारण है कि वेग लगातर वेग की दिशा लगातर कैसी हो रही है बदल रही है इसलिए वेग कैसा हो गया परवर्ती चाल कैसी हो गई एक समान चाल कैसी हो गई एक समान जंदली समानता हम पढ़ते क्या है क कि जब भी तौर्ड काम कर रहा हो क्या काम कर रहा हो अगर वस्त उपर क्या काम कर रहा है तौर्ड तौर्ड कारण रहा था है कि तब निश्ची थी चाल बढ़ेगी क्योंकि तॉरण अगर बढ़ेगा एकसिलेटर लेंगे तो चाल बढ़ेगी लेकिन तॉरण बढ़ने के कारण भी यहाँ पर चाल नहीं बढ़ती क्यों क्यों तॉरण बढ़ने के कारण भी चाल नहीं बढ़ती यह बात गलत हो जाती यहां पर क्यों नहीं वढ़ती वस्तु की दिसा परवरतन में नश्ट हो जाता है ठीक है तो यहां से तीन से चार बाते निकल कर राती है कौन-Kौन सी वाली सबसे पहले की विक वेक कैसा रहता है परवरती चालं कैसी एक समान वस्तू मेंच तुरालग कर रहा है फिर भी यहां पर चाल एक समान है इसका जब भी वस्तू पर सब्सक्राइब सिर्ब्सक्राइब सब्साइब catagarm अगर दूसरे बिंदू पर जानेमें प्रति एक बार दिसा बदल रही है ठीक है और हम एक छोटे से छोटे से पॉइंट पे भी अगर जाएंगे तो इसकी दिसा बदल जाएगी इससे होगा क्या इससे क्या होगा कि कि वस्तु की जब दिसा बदलेगी क्या बदलेगी दिसा बदलेगी तो दिसा बदलेगा कार कौन करेगा तो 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 क्या कार होता है दिसा परिवर्त यही कारण है कि यहां पर चाल नहीं बढ़ती और चाल कैसी रहती है क्योंत तो तो लिकार करने के बाब जूद्ध भी चाल नहीं बढ़ती क्योंकि प्लब Giving नष्ट हो जाता है तो Espied तोलड होने के कारण भी चाल नहीं बढ़ती & option दे रहेंगे आपको चार ठीक है। इन जाएंगे क्यों अंसर होगा आपका तोराद दिशा परवरतर में नश्ट हो जाता है ठीक है अब सर्कुलर मोशन में आमने पहले बताया आपको एसे भी जाएंगे ये ठीटा कोड़ गुम जाएंगे ठीक है एल क्या होगा एल इसकी रेखी है रेखी दूरी होगी तो हम इन म ये में रिलेशन पड़ते जाएंगे ठीक है इसके बाद आगे बढ़ेंगे कै अचे है तो आगे बढ़ाते हैं प्रति गती क्या पड़ हzę थे ब्रति प्रति कितम पहले हैं पहले बार बहुत सारी चीजा इस वीडियो में बहुत सारी चीजिसे में आप ऐसे भी बार करके बताया था यह कितना कोड़ है ठीटा ठीटा ठीड़ा पहले मैं किस पॉइंट पेठाएंग पहूंच गया सपोर्ष किया दीटाइम टीटाइम में एसे कहां पहुंच गया कितनी दूरी त्यकरी दूरी अपर कितनी है यह पी और किया चाप ठीक है, कितनी माल लूँ मैं, L, कितनी माल लूँ, L, relation मना हूँ, किस में, दूरी L, तिर्जा कितनी माल ली जाए, तिर्जा कितनी माल ली, R, ठीक है, कोड कितना माल लिया, ठीटा, कोड ठीटा, तिर्जा R, दूरी L, ठीक है, कोड ठीटा माना है, A से B की दूरी कितनी है, L, दूरी की बात करें यह है दूरी ठीक है विस्थापन की बात नहीं करिए वी किसकी बात करिए दूरी की बिस्थापन अलग आएगा दूरी अलग आएगी क्योंकि यह ब्रक्त है और विस्थापन कौन सा होगा यह रहा विस्थापन अपन भी निकालेंगे क्या निकालेंगे आपने अभी तक बिस्थापन नहीं पड़ा होगा तो याद रखना दूरी कितनी है l तृज्जा कितनी है र ठीक है तो यह सवर्मुला याद होना चाहिए इसके बाद हम ड्रेक्टली याद करेंगे विस्थापन क्या है चारत करेंगे विस्था-पंध्था रजात करेंगे क्या अब ran और लाइंगे । क्या है को याद रखने पूंडेका 10 अधरी माना कितना है एल और फीन सन आया YouTube ङाद रखने आवर और थीटा एक इसके बाद क्या पढ़ेंगे विस्था और अपन बेसापन पिस्थापन कहलेगी ठीक है इसका फर्मूला आपको याद रखना है डिरेक्टली क्या आएगा इसका फर्मूला इसको याद रखेंगे टू आर साइन थीटा वाई टू अगर आप से पूछा जाता है तो अब यह याद रखेंगे ठीक है स्क्रीन सोट लेते जाए और अगर अगर कभी कभी एक बार कुश्चन पूछा गया है अगर विस्थापन किसमें विस्थापन और दूरी में अनपात पूछ लिया जाए किसमें अनपात पूछ लिया जाए विस्थापन और दूरी तो विस्थापन कितना आएगा यह रहा विस्थापन कितना आएगा टू आ और साइन थीटा वाई टू दूरी कितनी आईगी और थीटा ठीक है और क्या हो जाएगा कैंसे लोड़ेगा कितना जाएगा टू साइन थीटा वाई टू बाई थीटा कभी क्या पूछते हैं उल्टा पूछ लिया दूरी बटे विस्थापन एक पॉइंट यह बन गया एक प पर नई पड़ी हैं उनको याद रखना है यह मोस्ट पड़ते आते हैं बुक्स में मिलता है ठीक है लेकिन अगर विस्थापन की बात करी जाए तो यह निकल के आता है विस्थापन टू और साइन थीटा वाई कभी कभी विस्थापन बटे दूरी कान पात पूछेंगे त अपने फ्रेंड सर्कल गुरूप में करें जिससे बहुत सारे लोग पढ़ सके ठीक है सब का बला हो सके नेक्स्ट क्या पढ़ते हैं यहां तक आप समझ गये होंगे कि यह बात करी मैंने यहां तक समझ गया आप अगर इसी टोपिक में कोडी विस्थापन की बात करूं किस की बात करूं कोडी विस्थापन की तो सब्सकरते हैं यह कितना रए थीता थे कहाँ पर पहुंचे में ब्एजब यह कितना रह दीएस ठीक है दियएस क्या है विस्थापण विस्थापन यहा अलप दूरी लेते हैं दूरी और विस्थापन है थीक़ है बराबर होते है जब टियस की बात करें क्यों चहां मैंने थी基本 यहां ले लिया भी एसमें ना तो बिस्थापन और दूरीं में कोई अंतर होगा इस लिए च्छोटे टीटा और एस की बात है तब लग बात है लेकिन हम जब सवाल या कुछ कि नुमेर्कल स्वैलू को निकालेंगे तो डी ठीटा की जगा ठीटा यूज करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं नहीं आनी चाहिए ठीक है यह समझ सकते हैं आप ऐसा तो यहां पर हम अगर शूत्र पढ़ें तो वही कि डीएस बराबर कितना आजाएगा डीएस क्या रहेगा विस्थापन अगर विस्थापन की बात करें तो ऐसा ही मानेंगे कम मानेंगे जब क्या होगी अल्प दूरी होगी और वैसे विस्थापन का सूत्र क्या पढ़ा है हमने अलग से अलग से विस्थापन का सूत्र क्या है आपके याद रखना है टू आर स साइन थीटा वाई टू विस्तापन जब डी एस ना हो दूरियां हो कुछ यहां पर एंगिल बन रहा हो साट अंस नब्बैंस ऐसे तब विस्तापन यह आएगा ठीक है एंगल अगर बहुत छोटा है पांच अंस दस अंस तब यह वाले फॉर्मूलेज यूच कि जाएंगे य से ठीक है अगर हम पढ़ते सानां कौिज एक अगर रेकी एक पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे रेखी एक व्य वे वर एक पढ़ें गे क्या these फिस्साब्साद हई पर sunshine फ weak की तो क्या है बडुरी के साथ समय परवर्वर्तन की दर को छीक है सब्सक्राइग दूर्य के साथ समय परवर्तन की दर को क्या कहेंगे यह थिटी या कोड़ी वेख टी सीता वटें रेखी वेग दूरी वटे टी यानी इसको क्या कह सकता है ए अ problem बाटी ठीक है यह दंग यह है कि है धा सिर् Corerich इसके बार क्या पड़ेंगे हम पलेंगे रेखी वेग और कोडीय वेग में संबंध पॉइंट कोडिय कोडिय वेग के में संबंध सब्दियकों चाहिए भी बराबर क्या होता है और उमेगा वंद्फ ए ट्वेग और कौर्ण लिए में संबंध में एक कैसी और अधिस रखना धु और यहाँ पर हम से आवर्त पढ़ाइंगे क्या होगा यहाँ पिरियड का एक लो यह । इसके चक्कर लगा रही है इसके चक्कर तो जब ब्रत्त पर गूमति एक चखकर का समय हम ए से जाएं और घूमकर यह पर यह जाएं जितना टाइम लगा वा क्या उप्येगा आवर्त काल किसी वस्तू को टीक है एक बिंदू से गुम कर पुना हां उसी बिंदू पर आ जाए यह पूरा टाइम क्या कहलाएगा आवरत काल इसका फॉर्मूला याद रखना है टी वरावर टू पाई अपॉन टी क्या होगा टू पाई अपॉन टी तू पाई क्या है जब कोई वस्तु पूरा कितना गुम जाएगी टू पर ठीक है जो से आएन वरावरावर फॉर्मॉला एक याद रखना है इसके बाद दियाद रखेंगे अवर्ती क्याइद पढएंगे आव वर्ती frequency हम थीच को क्या है फ्रिक्वरेजेंट की से करते एन शेचेसे क्या होता है बानום टी एक सेकेंड में स्कासी का फॉर्मूला च्टाष Mmm आएं सेकेंड में चक्रों की संख्या चक्रों की संख्या क्या कहलाती है आवर्ति आवर्तकाल क्या है पूरा एक चक्र में लगा समय आवर्तकाल ठीक है आवर्ति क्या है एक सेकेंड में चक्रों की संख्या बन अपॉन टी कितना होता है बन अपॉन टी एक हम और सुत्र पढ़ेंगे का क्या पढ़ेंगे कोड़ी वेक का क्या होगा ओमेगा वरावर 2 n π. ओमेगा बरावर 2 n . ओमेगा बरावर एक सूत्रोर पढ़ेंगे 2 पाइ भॉन्टी यह दो फार्मूले मस्ठ हैं इसमें आपया ब्रती टी क्या है आ वर्तका एंह आ आ वर्तक लन, प्रशाफल, 'd with Aufgabe क्या है रेखीव motorcycle औमेगा क्या है पर आर क्या है। त्रद्जया क्या है यह सारी चीज़ें खेले होंनी चाहिए ठीक है। मैं यहां तक समझ ठीक है इसको screenshot ले ले या अपनी copy में लिखते जाए लगातार next क्या पढ़ना है अब ब्रतिगति के most important हम uses पढ़ेंगे ब्रतिगत का use कहा है जैसे ब्रतिगत का most of use हम पढ़ते हैं जब किसी मोल पर मुड़ते हैं क्या करते हैं जब किसी मोल पर मुड़ते हैं ब्रतिगति में जब घरसर इंकलूड हो जाता है जब घरसर इंकलूड होता है तब बहुत सारे बहुत important questions निकल के आते हैं ठीक है तो हम उन questions को पढ़ते हैं जैसे ये कोई रास्ता है ये क्या है कोई रास्ता है है इसको आपको doan करना है ठीक है यह 20 ऐट को यह जो गोमाओ लीजा और कोई वी विक्तिा है जो यहाँ करको सायकिल किया चलाएं किछाएं सब्सक्राइब साइकल ठीक है या कोई अनबान बहुत सारी कुस्टन्स निकल के आएंगे यहां से ठीक है जब कोई व्यक्ति वस व्यक्ति किसी ब्रत्ती मार्ग पर कैसे मार्ग पर ब्रत्ती मार्ग यानि हम समानता क्या यूज़ करेंगे मौड पर जो मौड होती है वो सारी किसारी कैसी होत पर ठीक है तो ब्रती मार्क पर अगर हम गती करें ठीक है तो उसकी एक रेडियस होगी हमेशा क्या होता है जहां पर मोड होती है तो आपने सामानता देखा होगा कि एक हिस्सा उंचा होता है एक हिस्सा नीचा होता है एक होता है है यह सड़क की आ दोनों का तर्फो के बीच की ऊचाई का बक्रीज का ऑंतर क्या देखें होंगे आप कि एक तरफ सड़क नीची है और एक तरफ उची है इससे किया मिलता है परियाप्त घर-सडवल चरवल क्या मिलता कमोड़ा है इससे परयापत घरसलवल इस से क्या मिल जाते है अपन को परयापत ओंप तो सलक को हम आसानी से मोड़ या असानी से मोड़ जाए इसलिए यहां पर यह बोर कवर करेगा यह क्या करका हंभार इस अब खैंद्र 뭐 से ही हमें क्या मिलेगा घरसलता यहां से क्या सारी चीजिए निकल के आती हुँ जब कोई वस्ट बरित्ताकारपत पर गती करती अ क्या होती है मुड़्ती मोड पर मुडने के लिए हम सवित क्या देखेंगे एच इसका भी कुछ ना कुछ इटीफ पड़ता है ठीक है और इससे क्वेक्ट पढ़ता है परियाप्त घर्सलबबर इससे मिल जाता ंचेल होता मेंतड़ा से अब केंद्दवल इसकल को then एक और फर्मूला इसका पढ़ेंगे म और उमेगा स्क्वार ठीक है म और उमेगा स्क्वार एक क्या हुआ थीक है तो बृत्ताकारपत पर गति करने के लिए ठीक है हमने क्या बता है परियाप्त घरसडवल जब किसी वस्तु कोई वस्तु यह कोई साइक के कोई बहुन किसी मोड़ पर आसानी से मुड़ती है तो उसमें दो चीजों में संबंद होता है एक घरसडवल में किसमें होता है घरसडवल ठीक है इसको क्या कहते हैं म्यू एमजी क्या बोलते हैं म्यू आर आर बराबर क्या होता है एमजी आर बराबर क्या होता है एमजी इसल और घरसल बलके बीच में संबंद क्या होता है जिससे में परियाप्त घरसल में मिलता है जब तक कि घर